22 नवंबर 1718 ईस्वी को उज्जैन में। उज्जैन में इनकी मृत्यु हो गई और उनका जो अंतिम संस्कार है वो सिप्रा नदी के तट पर किया गया, जहां आज भी उनकी छतरी बनी हुई है। शाहजहां के पुत्रों के बीच हुए उत्तराधिकार युद्ध के दौरान दुर्गादास ने महाराजा जसवंत सिंह के साथ धर्मत के युद्ध में भी भाग लिया। दुर्गादास के संपर्क में रहे समकालीन लेखक कुंभकर्ण साधु की रचना, कौन सी रचना है ये? रतन रासो। ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसे आपको याद रखना है। किसने लिखी थी ये? कुंभकर्ण साधु ने। इससे संबंधित कोई चीज क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। इस युद्ध के दौरान दुर्गादास की वीरता का वर्णन करते हुए कहा गया कि दुर्गादास राठौड़ ने एक के बाद एक चार घोड़ों की सवारी की और जब चारों एक एक कर मारे गए तो अंत में वो पांचवें घोड़े पर सवार हुआ, लेकिन ये पांचवा घोड़ा भी मारा गया। तब तक न केवल उसके सारे हथियार टूट चुके थे बल्कि उसका शरीर भी बुरी तरीके से घायल हो चुका था और अंत में वो रणभूमि पर गिर गए, घायल होकर के बेहोश हो गए। ऐसा लगता था जैसे एक और भीष्म सरसैया पर लेटा हुआ था। एक पहले जो भीष्म पितामह हुए थे महाभारत के समय, तो ये दूसरा कोई भीष्म पितामह या लेटा हुआ है। जसवंत सिंह के आदेश पर घायल दुर्गादास को युद्ध स्थल से हटा लिया गया और जोधपुर भेज दिया गया। तो इस प्रकार इसकी वीरता, काफ़ी वीर था, इसी वजह से तो बादशाह इस पर भरोसा करते थे। दुर्गादास एक कुशल कूटनीतिज्ञ था। उसने न केवल अजीत सिंह की रक्षा की अपितु जोधपुर के सिंहासन पर भी उसे आसीन किया। इसलिए उसने न केवल मेवाड़ के महाराणा राज सिंह के साथ मिलकर राठौर सिसोदिया गठबंधन किया, अपितु शाहजादा अकबर को भी बादशाह के विरुद्ध विद्रोह के लिए प्रेरित किया। कुल मिलाकर जितने भी उससे कोशिश हो सकती है उन सारी कोशिशों को करते हुए अजीत सिंह को वापस जोधपुर का शासक बनाया और अकबर का विद्रोह असफल होने के बाद उसे दक्षिण में सुरक्षित ले गया और उसके ईरान जाने तक साथ ही रहा, वहां तक उसको पहुंचा कर आया, यानी अपना जो धर्म निभाया। जबकि एक तरफ ये बाकी जितने भी थे ये मुस्लिम शासक, उन्होंने तो ये धोखा ही कर रहे थे। कैसा अभी हमने पढ़ा, उनका ही जो एक सेनापति जो इनके पक्ष में हो गया था अकबर के साथ में, तो उसको कैसी धमकियां दी थी कि पत्नी को अपमानित करूंगा और पुत्रों को कुत्तों की जैसे गुलामों को बेच दूंगा।
जबकि ऐसा इन्होंने नहीं किया। और अकबर के पुत्र बुलंद अख्तर और पुत्री सफियतु निसा को न केवल अपने पास रखा, बल्कि उन्हें धर्म दर्शन आदि जो भी उसके मुसलमानों के लिए जो भी धार्मिक व्यवस्था होती वो सारी व्यवस्था की। देखो यहाँ रखकर दुर्गादास ने मित्रता निभाई, वरन अपने धर्म दर्शन सर्व पंथ समादर यानी सभी पंथ हमारे लिए बराबर है का परिचय भी दिया। उसने दोनों बच्चों की देखरेख, शिक्षा दीक्षा की भी ठीक वैसी ही व्यवस्था की जो कि एक सुन्नी मतालबी के लिए आवश्यक थी। अवसर आने पर उसे ससमान यानी सम्मान के साथ में बादशाह के पास भेज दिया। तो जो पाषाण हृदय था औरंगज़ेब वो भी पिघल गया इस दुर्गादास के इस कृत्य से, वीरोचित गुणों से। उसका भी दिल जीत लिया और मनसब दिया था उन्हें। और कर्नल टोड ने उसे राठौड़ों का यूलिसेस कहा। जोधपुर के प्रसिद्ध इतिहासकार गौरीशंकर हीराचंद ओझा ने जोधपुर राज्य का इतिहास ये ग्रंथ है का दूसरा खंड दुर्गादास राठौड़ को ही समर्पित किया। तो आज के वीडियो में इतना ही। वीरवर ये दुर्गादास राठौड़ के बारे में था और इस वीडियो को पूरा इसको एक साथ बना, अब देखो बनाने का प्रयत्न था, क्या पता क्या टेक्निकल इश्यू हो गई कि सैंतालीस अड़तालीस मिनट का वो वीडियो हो के अपने आप ही ये नया वीडियो प्रारंभ हो गया है। तो अब दो खंडों में ही इसको डालना पड़ेगा। तो कई जो विद्यार्थी कमेंट कर रहे थे, सर लंबा वीडियो बनाओ, तो लंबा बनता नहीं है, कोई समस्या है टेक्निकल, इस वजह से कोशिश करता हूँ तो भी लंबा वीडियो नहीं बनता और आगे आधे घंटे का ही वीडियो बनाएँगे, आधे घंटे तक या 40 मिनट अधिकतम, उससे लंबा वीडियो संभव नहीं होगा। और प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक अपने दोस्तों के बीच में शेयर करें। धन्यवाद।